गुड मॉनिंग दोस्तो एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल पहड़ी गुरू जी में जैसा कि आपको पता है हमारे इस चैनल पर एक्सल से रिलेटेड कई वीडियो अपलोड की गई हैं और आगे भी करी ही जाएंगी तो आप हमारे इस चैनल पर इतने लंबे टाइम से हैं तो आपके इस प्यार के लिए धन्यवाद जैसा कि आपको पता है हमारे इस चैनल पर Excel की video upload की जाती है जिसमें हम आपको Excel की कमाल की trick आपको बताते हैं जो आपके दैनिक जीवन में, office में, workplace में काम आती है तो इसी करम में एक video आज फिर से upload की गई है जिसका topic आपने थमनेल में देखा होगा यूज परसंटेज साइन हम किसी भी डेटा में परसंटेज का साइन कैसे लाते हैं या कैसे लगाते हैं तो इसके लिए एक कमाल की ट्रिक है तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है यदि आप हमारे चैनल पर नए हो और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर करें तो स्टार्ट करते हैं आज की नई वीडियो तो जैसा कि आपको एक डेटा दिया गया है जिसमें कुछ लोगों के नाम दिये गए हैं और यहां पर उनकी total percentage दी गई है तो अजे ने 89% लिया वीजे ने 94% प्राप्त किया राम मोहन ने 59 इसी तरह से हर person की percentage यहां पर दिखाई गई है लेकिन मैं चाहता हूँ कि इस पर percent का sign आ जाए इसके पीछे से जो है जैसे 89 लिखा है तो 89% लिखा आए तो इसके लिए हम क्या करेंगे बहुत आसान सी trick है तो लोग क्या करते हैं इस पर इस पर जैसी हम करें अब हम किस पर जाएंगे हम जाएंगे general tab में general tab में जाके यदि हम percent sign पर click करते हैं तो क्या होता है हमारे पास दो जीरो एक्स्ट्रा आ जाते हैं तो point है कि हमें percent sign लाना हैं लेकिन हम percent sign लाना चाहरे थे यह hundred से multiply हो गया और percent sign के साथ तो हम इसको कैसे करेंगे तो इसके लिए क्या करेंगे एक छोटी सी ट्रीक है जो आपके useful होने वाली है तो इसके लिए क्या करेंगे इसको हम पर्ले control जैट कर लेते हैं सबसे पहले हम क्या करेंगे यहां पर एक cell पर क्या लिखेंगे one press करेंगे और इसके पीछे क्या लगा देंगे पर्सेंट का sign जैसी हमने इसको पर्सेंट का sign लगाया तो इसको हम क्या करेंगे इसको control सी करेंगे और जो हमारी seat है यानि कि जो हमारी column में जो data दिया गया है इसको हम क्या करेंगे select करेंगे इसको select करने के बाद हम क्या करेंगे इस पे जाएंगे paste special पे जाएंगे जैसी paste special पे जाते हम तो हमारे पास एक paste special का dialogue box खुल जाता है जैसे dialogue box खुलेगा तो इसमें हमारे पार कई option आते हैं इसमें हमें किसमें जाना operation के अंदर multiply जैसी multiply पर क्लिक करेंगे और हमारा काम पूरा हो जाएगा यह देखिए जैसी हमने multiply पर क्लिक किया और हमारा data जो है special जो हम चाहते थे percent form में आ जाए और हमारा data जो है percent form में आ गया तो कैसी लगी आज की वीडियो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को जादा से जादा शेयर करना वीडियो से आपने कुछ सीखा तो उसमें आप एक comment के माधियम से आप हमें बता सकते हैं कि आज हमें वीडियो में यह अच्छा लगा तो ऐसी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियOT को जादा से जादा शेयर करें है तो आज के लिए इतना ही मिलते है अगली वीडियो में तब तक के लिए बाबाइ